है गाइस वेलकम बैक आ गया हूं मैं फिर से एक न्यू रैसीवी लेके जो है विल्कुल ओइल फ्री आज हूं बनाने जा रहे हैं कॉलिफ्लार पैटी यानि की गोबी से बनी हुई पैटी जो रहेगी हमारी विल्कुल ओइल फ्री कोकिंग के साथ साथ मैंने आप लिए ट्रैवलिंग ब्रॉक्स करना वी शूट किया है क्यूंकि इस समय हॉलिडे सीजन है और आप सब भी कही न कहीं घूमने का प्लान ज़रूर बना रहे होगे तो इसलिए अगर आपने मेरी वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस् लेकिन हाँ रेसिपी बनाने से पहले जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो जाके पहले मेरा चैनल सस्क्राइब कर ले ताकि उन्हें मेरी हर आने होली वीडियो की अपकमी नोडिकेशन मिलती है तो अब जादा समय ना वेस्ट करते हुए हम चलते हैं अप यह हमारा गोवि कट चुका है अगर आपके पास हरे प्याज है तो आप हरा प्याज ले सकते हैं लेकिन मैं इस प्याज कर यूूज कर रहा हूं इसे भी आप छोटे-छोटे पीसिस में काट लेंगे बिल्कुल छोटे छोटे स्क्वेर टाइप पीसिस में हम इसे काटेंगे इसे बिल्कुल छोटे छोटे पीसिस में आपको कट कर लेना है ताकि यह अच्छे से मिक्स हो जाएए अब हम कॉलिफार को डाल रहे हैं थोड़े देर गरम पानी में ताकि यह अच्छी तरह उबलके साफ्ट हो जाएए अब मैंने दो पीसिस गार्लिक लिए हैं आप भी दो पीसिस गार्लिक को लेंगे और चोटे छोटे पीसिस में इसे कट कर लेंगे धनिया को भी छोटे छोटे पीसिस में पीर छोटे छोटा कर लेंगे अब हमने ले लिया है थोड़ा सा चिकपीस जिसे मैंने कर लिया था पहले बॉइल और बॉइल करने के बाद मैंने इसे डालिया है बॉइल में चिकपीस के साथ साथ आपको चाहिए ब्रेड जो मैंने दे लिया है लेकिन इस ब्रेड को में क्या करूँगा इस ब्रेड को सबसे पहले हम करेंगे थोड़ा सा टोस्ट अब मैं ब्रेड को डाल रहा हूं ब्रेड टोस्टर में इसे हम थोड़ा सा अब मैंने इस ब्रेड टोस एसलिए ब्लेड क्रम की जरूरत है, इसलिए हम इशे टोस्ट कर रहे हैं, ताकि अच्छे से ब्लेंड हो सके और ब्लेड क्रम बन जाए, अब बोघवाईल्चिक पीस को हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, ताकि ये शॉफ्ट हो जाए, जब फाइनली चिक पीस मेरे अच्छी तरह ब्लेंड हो चुके हैं और दूसरी तरफ मेरे ब्लेड़ भी टोस्ट हो चुके हैं अब ब्लेड को 20 मिनेट के लिए हम ऐसे ही रखेंगे ठंडा होने के लिए उसके बाद हम इसे ढालेंगे ब्लेंड करने के लिए पाइनली अब हम ब्रेड क्रम्स बना रहे हैं अब इसे तोड़के डाल देंगे हम ब्लेंटर में अब आप देख सकते हैं यह मैंने ब्लेंटर में डाल दिया है अब हम करेंगे से ब्लेंट अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में अब हमारा कॉलिफलार यानि की गोबी भी उबलकर सॉफ्ट हो चुका है अब हम इसे मिक्स करेंगे हमारे चिक पीस में और अच्छी तरह से इसे भी करेंगे ब्लेंट यह हमारा कॉलिफलार जा चुका है अब हम इसे अच्छी तरह करेंगे गोडिया कि इन दोनों का मिक्षर अच्छे से हो जाए और हमें चिक पीस और कॉलिफलार में कोई डिफ्रेंस क्पथा ना चले फाइनली अब चिकपीस और कॉलिफ़ार पूरी तरह से मिक्स हो चुके हैं अब हम इसमें डालने जा रहे हैं हमारा कुरियेंडर या निकी अब मैं इसमें डालने जा रहा हूं धनिया उसके साथ ही अनियन गार्लिक लैसुन जो हमने चोटे-चोटे पीसिस में कट किया था सब कुछ हमने इसमें डाल दिया है इसी के साथ में डालने जा रहा हूं अब मैं इसे अच्छी तरह से करूंगा मिक्स और अब हम साथ-साथ में इसमें एड करेंगे स्वाधन स्वार नमक थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सा कमिन फाइनली अब हमारा मिक्शर बनकर त्यार है अब हम इसे गोला कार यानी की टिक्कियों के शेप में बना लेंगे यह आप देख रहे हैं आपको इसी शेप में इसे बना लेना है उसके बार जब यह आप पांच-छे बना लेंगे फिर हम इसे ओवन में रखेंगे हीट के लिए फाइनली मैंने दस बारा मना ली है अब हम इसे ओवन में रखेंगे बीस मिनिट के लिए फिर ओवन से निकालेंगे फिर यह हमारे ओईल फ्री कॉलिफलार पैटी बनकर बिल्कुर रेडी हो जाएंगी खाने के लिए अब हम इसे प्लेस कर रहे हैं ओवन में अब मैं इसे प्लेस करने जा रहा हूँ अगर आपके पास ओवन नहीं है इस समय तो आप इसे नौन स्टिकी पैन में भी बना सकते हैं और फाइनली यह मैंने इसे ओवन में प्लेस कर दिया तो फाइनली गाइस हमारी पैटीस बन कर त्यार है अब हम इसे निकालेंगे बहर यह आप देख सकते हैं अब यह खाने के लिए बिल्कुर रेडी है और फ्री पैटीस हमारी अब हम इसे प्लेट में डाल लेंगे तो फाइनली आप देख सकते हैं हमारी पैटीस बन कर त्यार है आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताएं कि यह रेसिपी कैसी बनी और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटि झास्टिरे एक पुतिरे। करेंगा चैनल सुझको कटाव तक वीडियो कि यह रेसिवा लेक पास्टिरे करें नहीं करेंगा पुतिरे।